सरकार द्वारा प्याज पर एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ाए जाने के बाद भी प्याज के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। हालाँकि केंद्र ने राज्य सरकारों को जमाखोरी पर लगाम लगाने के आदेश भी दिए थे, लेकिन अब केंद्र सरकार राज्यों द्वारा उठाए गए कदमों को नाकाफी बता रही है।
प्याज के थोक व खुदरा मूल्यों में भारी अंतर से हैरान केंद्र सरकार ने राज्यों से खुदरा व्यापारियों की जमाखोरी के खिलाफ अभियान चलाकर सख्त कार्रवाई करने को कहा है। केंद्रीय उपभोक्ता मामले के मंत्रालय ने महँगाई के खिलाफ राज्यों के उठाए कदमों को नाकाफी व असंतोषजनक बताया है। इसके लिए राज्यों को एक और पत्र लिखकर प्याज की जमाखोरी व कालाबाजारी करने वाले थोक व खुदरा व्यापारियों के विरुद्ध कार्रवाई करने को कहा जाएगा। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र की थोक मंडियों में प्याज के थोक मूल्य अठारह रुपए किलो हैं तो खुदरा में यही प्याज 25 से 30 रुपए किलो बिक रहा है। थोक व खुदरा मूल्यों के अंतर को लेकर केंद्र सरकार बेहद गंभीर है। उपभोक्ता मामले के मंत्रालय के सचिव केशव देसीराजू ने कहा कि पर्याप्त स्टॉक होने के बावजूद कीमतों में होने वाली वृद्धि की कोई वजह नहीं है। प्याज की दैनिक आपूर्ति कहीं भी बाधित नहीं है। मंडियों में प्याज की कीमतों पर सरकार की कड़ी नजर है। महाराष्ट्र में देश की सबसे बड़ी प्याज मंडी लासलगांव में प्याज के दाम पिछले दो हफ्ते में 40 प्रतिशत से ज्यादा बढ़कर अठारह दशमलव पचास रुपए प्रति किलो तक पहुँच गए हैं। प्याज उत्पादक क्षेत्र से जुड़ी इस मंडी के भावों का असर देश के अन्य शहरों पर साफ दिखाई देने लगा है, जिसने सरकार की चिंता बढ़ा दी है। दामों पर अंकुश रखने के लिए प्याज का न्यूनतम निर्यात मूल्य 300 डॉलर प्रति टन तय किए जाने का भी असर नहीं दिखाई पड़ रहा है। National horticulture research and development foundation के निदेशक आरपी गुप्ता के मुताबिक कमजोर मानसून की आशंका के कारण खरीफ में प्याज की फसल प्रभावित होने के अनुमान और सट्टाखोरी ने दाम बढ़ाए हैं। नासिक में लासलगांव में दाम बढ़ने का असर दिल्ली की आजादपुर मंडी में भी दिखाई दिया। यहां दाम पच्चीस रुपए प्रति किलो तक जा पहुँचे हैं। इसके अलावा चंडीगढ़ और मुंबई जैसे शहरों में भी दाम बढ़े हैं।